नमस्कार साथियों, जी हाँ साथियों, भाई आप साथ लगा हरियाणा कौशल रोजगार निगम की बहुत बड़ी खबर लेके आए हैं पॉलिसी में बदलाव को लेके। भाई अभी तक जो है हरियाणा कौशल रोजगार निगम के द्वारा एक पॉलिसी तैयार करी गई थी 2022, उसके अंदर कुछ क्लोज ऐसे थे जिसको हटाने का काम कर दिया गया है। और पहले जो है आप साथियों को डेढ़ सौ नंबर के ऊपर नौकरी मिले थी, वो भी कम कर दिए हैं। अब आपको जो है सौ नंबर के ऊपर नौकरी देने का काम कराया जाएगा। अट्ठावन साल तक की नौकरी कर सकेंगे। किसने जो है कितने कितने नंबर मिलेंगे, आठ पॉइंट थ्री नंबर जो पैरा दे रखा था वो भी हटाने का काम कर दिया गया है। एक्सपीरियंस है, Qualification है और CET के जो है किस प्रकार से नंबर देने का काम कराया जाएगा, आप साथियों ने दिखावा सारी इन्फॉर्मेशन। तो ये देख लीजिए साथियों, भाई हरियाणा कौशल रोजगार निगम की पॉलिसी में संशोधन को लेके मुख्यमंत्री लाल की जो है मंजूरी मिल चुकी है। जैसा कि हमने आपको कल ही जो है मैसेज के तौर पर अपने टेलीग्राम के अंदर बता दिया था कि वह मुख्यमंत्री साहब की मंजूरी मिल चुकी है पॉलिसी के अंदर और जल्द ही वह हरियाणा कौशल रोजगार निगम की तरफ से जो है जारी करने का काम कर दिया जाएगा। और इसके अंदर आप साथी ने बताओगे वह क्या क्या जो है बदलाव हुए हैं, किन किन कैंडिडेट ने जो है बहुत बड़ा बेनिफिट होने वाला है। तो सबसे पहले तो ये देख लीजिए साथियों, यहाँ पे साफ साफ लिख दिया भाई कि हरियाणा कौशल रोजगार निगम के तहत अस्थायी कर्मचारी नियुक्ति के लिए पिछले यानी कि साल जो जारी करी गई थी कॉन्ट्रैक्चुअल पर्सन डिप्लॉयमेंट पॉलिसी 2022, उसके अंदर संशोधन की मंजूरी मिल गई है। अब यह संशोधित नीति जो है कभी भी जारी हो सके भाई, यानी कि नीति तो तैयार हो गई है, इसे जल्द ही जो है भाई जो चीफ सेक्रेटरी साहब की साइट के ऊपर जो है डालने का काम कर दिया जाएगा भाई। और इसके अंदर अब अतिरिक्त शैक्षणिक योग्यता प्रदेश सरकार के किसी भी कार्य के अनुभव के भी अंक दिए जाएंगे भाई, यानी कि कोई अतिरिक्त शैक्षणिक योग्यता ले रहा है या फिर कोई एक्सपीरियंस कैंडिडेट है उसको अतिरिक्त अंक जो है इसके अंदर देने का काम करा जाएगा। इस पॉलिसी के अंदर संशोधन होया है। मुख्यमंत्री जो अंत्योदय उत्थान परिवार योजना थी जिसके तहत हजारों की संख्या में साथी जो हैं इस चीज़ से वंचित रह गए थे भाई, क्योंकि 50 अंक जो है इन साथियों को अतिरिक्त दिए जाते थे जिसकी Income एक लाख से कम है और एक अस्सी का दायरा में भी आ गई, तो इनकी जो है वह डबल नंबर मिल जाए थे, नब्बे नंबर मिल जाए थे, जिससे वह जो एक सौ अस्सी और एक लाख के बीच में जो कैंडिडेट रह गए थे उन साथियों इस चीज़ का नुकसान हो रहा था। तो अब उन साथियों के लिए टोटल और टोटल जो है एक अस्सी का आंकड़ा हटा के वो एक लाख का आंकड़ा हटा के एक अस्सी कर दिया भाई, यानी कि टोटल और टोटल आपको जो है अब चालीस नंबर मिलेंगे।
चाहे किसी की Income कितनी भी हो बीच का स्लैब में, जिसकी एक रुपये से लेके एक अस्सी लग है उसको चालीस के चालीस ही नंबर मिलेंगे, पचास नंबर एक्स्ट्रा नहीं मिलेंगे भाई, क्योंकि इसके तहत जो है अब हज़ारों की संख्या में साथियों इस चीज़ का बेनिफिट होगा भाई। और इसके अंदर वह सौ अंक तय कर दिए हैं और अधिकतम उम्र में भी जो है पाँच साल की छूट कर दी है भाई, यानी कि अट्ठारह से बयालीस साल लग की थी एज इसके अंदर फार्म फिलअप करने की, लेकिन अब उसके अंदर पाँच साल की छूट और दे दी है, यानी कि अब जो है वह सैंतालीस साल का कैंडिडेट जो है इसके अंदर फार्म फिलअप कर पाओगा। उसके अंदर भी कंडीशन लगाई है, वो भी आपने बतावांगे। Haryana Kaushal रोजगार निगम के तहत नियुक्त कर्मचारी अधिकतम जो है भाई अट्ठावन साल तक की सर्विस में रह सकता है भाई, यानी कि अट्ठावन साल तक की सर्विस इसके अंदर कर दी गई है। अतिरिक्त स्किल Qualification के पाँच अंक मिलेंगे, यानी कि जो अतिरिक्त Qualification ले रहा है उसके भी पाँच अंक दिए जाएंगे। पहले इसके अंदर जो है बीस अंक मिलते थे भाई। कौशल रोजगार निगम की पॉलिसी में होंगे मुख्य बदलाव। वह पहला तो होगा अठारह से लेके बयालीस साल की जो उम्र थी साथियों की, मगर उसमें पाँच साल की अधिकतम छूट देवांगे। यह आरक्षित श्रेणी के अलावा अनुभव के बदले भी मिलेंगे भाई, यानी कि अगर आरक्षित श्रेणी है और उसके अलावा अगर अनुभव भी ले रहा है तो उसका बदले में पाँच अंक जो पाँच साल की जो उसको छूट देने का काम कराया जाएगा साथियों। अनुभव के तौर पर उम्र में अधिकतम पाँच साल की छूट मिलेगी, यानी कि एक साल के लिए एक साल की छूट मिलेगी भाई। यानी कि अनुभव अगर उसका एक साल का है तो एक के साल की उतनी छूट भी दे दी जाओगी। अगर किसी ने पाँच साल से ज़्यादा की सर्विस की है तो अधिकतम भाई पाँच छः साल की छूट मिलेगी। यानी कि अगर कैंडिडेट के पास में एक्सपीरियंस है, अगर उसका एक साल का एक्सपीरियंस है तो एक साल की छूट मिल जाएगी और तरतालीस लाख का फार्म भर सका है। अगर दो साल का एक्सपीरियंस है तो वो भाई चौवालीस साल की एज वाला फार्म भर सका है। अगर उसकी मान लो वह तीन साल की है तो पैंतालीस साल तक का फार्म फिलअप इसके अंदर कर सकेगा भाई। कौशल रोजगार निगम के तहत नियुक्त कर्मचारी को अब जो है भाई साल में अनुपातिक आधार पर एक महीना में एक कैजुअल लीव और एक मेडिकल लीव ले सकेंगे भाई, मगर साल में अधिकतम दस कैजुअल और दस मेडिकल लीव मिलेगी। और महिला कर्मचारियों को भाई जो प्रसूति अवकाश ला, का लाभ है, जो मैटरनिटी लीव मिला है, वो जो है देने का काम कराया जाएगा। ये वाला तो पॉलिसी के अंदर पहले भी मेंशन था जाती है। इस प्रकार से जो है उनको छुट्टियाँ मिले थी। लेकिन पुरानी पॉलिसी का एक क्लोज नंबर आठ पॉइंट टू था जिसको डिलीट करने का काम कर दिया भाई।
इसके अंदर यू था साथियों, वह इसमें उसी ज़िले के अनुभवी उम्मीदवारों को प्राथमिकता देना, उपलब्ध न होने पर दूसरे ज़िले और दोनों न होने पर अन्य योग्य उम्मीदवारों को नियुक्ति देने की शर्त थी। अब ये क्लोज जो है डिलीट कर दिया है, क्योंकि इसके अंदर जो है अनुभव कैंडिडेट को सबसे पहले प्रेफरेंस दी जाओ थी। भाई कोई अदर जैसे पहले तो उसी ज़िले का देखेंगे, भाई ज़िले के अंदर जो है मांग आई है मैन पावर की, और उस ज़िले के अंदर भाई पहले एक्सप्रेस कैंडिडेट देखो, उसमें ना मिला तो कहीं दूसरा ज़िला से लेके आओ। तो इसके अंदर वह बहुत से साथी जो इस चीज़ को लेके परेशान हो गए थे, क्योंकि अब मान लो पंचकूला के अंदर भर्ती निकल गई, ठीक है साथियों, पंचकूला में अगर भर्ती आई और पंचकूला में एक्सप्रेस कैंडिडेट की ज़रूरत थी, तो भाई हिसार का कोई कैंडिडेट मिल गया तो वो उठा के पंचकूला ठोक दिया, ठीक है। लेकिन अब ये क्लोज जो है बंद कर दिया भाई, इसके अंदर अगर वहाँ पे एक्सप्रेस कैंडिडेट मिला है तो ज्वाइन करवा देंगे, नहीं तो फिर इसके अंदर जो है बदलाव हो जाएगा भाई। अब इन साथियों को जो है ज़्यादा दूर जो है भाग दौड़ नहीं करनी पड़ेगी। अब अधिकतम जो है वह सौ अंक मिलेंगे इस प्रकार तय ये पूरे मिलेंगे। अगर आपके परिवार की वार्षिक आय भाई एक पॉइंट अस्सी लाख रुपए से कम है परिवार पहचान पत्र के अंदर, तो आपने वह चालीस अंक मिलेंगे। उम्र परिवार पहचान पत्र की वेरिफिकेशन के अनुसार दस अंक जो है देने का काम कराया जाएगा भाई, यानी कि जिसकी छत्तीस से बयालीस साल की एज है उसको दस अंक इसके अंदर मिलेंगे। और अतिरिक्त स्किल Qualification होने पर, यानी कि भाई कोई आपके पास में नेशनल स्किल सर्टिफिकेट है, पहले इसके जो है वह बीस अंक मिले थे, लेकिन अब इसके अंदर संशोधन कर दिया है, पाँच अंक मिलेंगे आपको, ठीक है। अतिरिक्त शैक्षणिक योग्यता होने पर, यानी कि भाई कोई भी भर्ती आई ग्रेजुएशन लेवल की, अगर आप ले रहे हो पोस्ट ग्रेजुएशन तो पाँच अंक अतिरिक्त देने का काम कराया जाओगा। सामाजिक आर्थिक मानदंड है भाई आपका, कोई पिताजी की मृत्यु हो गई थी तो उसका तौर पर आपको जो है वह दस अंक देने का काम कराया जाएगा। CET पास होने पर, यानी कि जो अभी जो फिलहाल जो CET क्वालिफाइड कैंडिडेट थे उनको दस अंक मिलेंगे भाई। इसके अंदर यो प्रावधान कर दिया अब CET पास वाला। ईज ऑफ एम्प्लॉयमेंट, यानी कि भाई अगर कोई भी साथी जब ऐसे फॉर्म फिलअप करा है और उसके अंदर एक प्रेफरेंस का ऑप्शन आओ, आप जो है प्रेफरेंस सबसे पहले कौन से डिस्ट्रिक्ट को देना चाहो, तो उसके अंदर अगर आप खुद का डिस्ट्रिक्ट चूज करो हो तो दस अंक इसके मिलेंगे भाई। प्रदेश सरकार का अनुभव होने पर, यानी कि हरियाणा सरकार का अगर किसी के पास में एक्सपीरियंस है तो दस अंक उसकी एक्सपीरियंस के देने का काम कराया जाएगा भाई। तो इस प्रकार से आप साथियों का जो है भाई टोटल ये जो है सौ नंबर बना दिए हैं भाई। इस प्रकार से आप साथियों को जो है सिलेक्शन कराया जाओगा और शॉर्ट लिस्ट मैसेज आवेंगे। इस प्रकार का जो टोटल आपके पहले डेढ़ सौ नंबर थे, अब उसके अंदर पचास नंबर वो जो आपकी अंत्योदय उत्थान परिवार योजना थी उसके हटाने का काम कर दिया है, जिससे हजारों कैंडिडेट को जो है इसका नुकसान हो रहा था।
अभी भाई इस पॉलिसी के अंदर ये बदलाव कर दिए हैं और जो सामाजिक आर्थिक मानदंड हैं उसके अंक जो है भाई इस प्रकार से दिए जाएंगे। इसके अंदर अनाथ होने पर भाई दस अंक मिलेंगे, मगर ये पच्चीस साल के उम्मीदवार को ही मिलेंगे भाई। अगर कोई अनाथ है तो उसको दस अंक मिलेंगे। विधवा होने पर जो है पाँच अंक मिलेंगे और फादरलेस के जो है पाँच अंक देने का काम कराया जाएगा भाई। इसके अंदर यो बदलाव होया है, जो आपके दस अंक मिलेंगे वही इस प्रकार तक देने का काम कराया जाएगा। अब अधिकतम जो है वह सौ अंक मिल सकेंगे। दो नए बिंदुओं के जो है नए अंक दिए हैं, जबकि के बिंदु के घटाए गए हैं भाई। यानी कि जैसे नेशनल स्किल सर्टिफिकेट है उसके घटा के अलग से मैं देने का काम कर दिया है। और इस प्रकार से आप साथियों के लिए पॉलिसी जो है बहुत ही फ़ायदेमंद होने वाली है, जिसके तहत जो हज़ारों युवा नौकरी से वंचित रह जाते थे, अब उनको जो है इस तौर पर नौकरी मिल जाएगी और वो साथी अपनी नौकरी कर पाएंगे। तो अभी आप साथियों के लिए भाई ये जो है फ़ायदेमंद न्यूज़ आ चुकी है। और कई साथी भाई एज से भी जैसे निकल चुके थे, अगर उनके पास में एक्सप्रेस है तो अब उन साथियों को एज में भी छूट देने का काम करा जाएगा हरियाणा सरकार के द्वारा। तो ये नए बदलाव हुए हैं, आप साथियों के समझ में आ गए होंगे। अगर फिर भी कोई क्वारी रह गई है तो आप मेरे को कमेंट कर देना और टेलीग्राम ग्रुप से भी जुड़ जाना, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, सबसे ताज़ा अपडेट आपको वहाँ पे भी मिल जाए है। और WhatsApp channel भी आप ने बना रखा है, उससे भी आप साथी जुड़ को उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आप साथी ने वीडियो देखा आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय हरियाणा।